नमस्कार, आप देख रहे हैं Jammu Parivartan और मैं हूं विमल मेहरा। हर एक अपडेट जम्मू कश्मीर के रिलेटेड हर एक जानकारी हम आप तक पहुंचाते हैं, चाहे कोई भी खबर हो। अब एक और बड़ी खबर आ रही है, क्योंकि कोरोना की बात की जाए तो कोरोना ने हर किसी पर जो है अपना प्रभाव डाला है। चाहे हम दसवीं बारहवीं की परीक्षाओं की बात करें, चाहे हम यूपीएससी के एग्ज़ाम की बात करें, लेकिन अब आपको ये जानकारी दे रहा हूँ मैं, जो लोग इस वक्त हमें देख रहे हैं वो ज़रूर ये खबर जो है शेयर करें कि अब KAS का एग्ज़ाम जो है उसको रीशेड्यूल किया गया है, यानी कि पोस्टपोन किया गया है। जो ये एग्ज़ाम जो है कंबाइंड कॉम्पिटिटिव प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम जो है ये 11 जुलाई 2021 यानी कि इसी साल 11 जुलाई को होना था, उसे रीशेड्यूल किया गया है कोरोना वायरस की वजह से। अब ये जो एग्ज़ाम है 24 अक्टूबर यानी कि 24 अक्टूबर एतवार यानी कि संडे को होगा ये एग्ज़ाम। क्योंकि इससे पहले अगर बात करें हम, इससे पहले इससे पहले भी यूपीएससी का एग्ज़ाम को पोस्टपोन्ड किया, अब वो एग्ज़ाम जो है 10 अक्टूबर को होंगे। लगातार कोरोना संकट की वजह से हर किसी कोरोना ने हर किसी पर प्रभाव डाला है। दसवीं बारहवीं की जो परीक्षाएं थी उन पर भी इसका असर देखने को मिला। और उसके बाद अब जो यूपीएससी का एग्ज़ाम था उसको भी पोस्टपोन किया गया, वो अब 10 अक्टूबर 2021 को होना है। लेकिन अब एक और जो है बड़ा फैसला जो लिया गया है जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट द्वारा, यानी कि Jammu Kashmir public service commission द्वारा, कि अब KAS के जो एग्ज़ाम होंगे यानी कि कंबाइंड कॉम्पिटिटिव प्रीलिमिनरी एग्ज़ाम जो कि 11 जुलाई को होने थे, वो अब जो है 24 अक्टूबर 2021 यानी कि इसी साल दो चौबीस अक्टूबर एतवार को होंगे। ये फैसला जो लिया गया है क्योंकि कोरोना का बढ़ता प्रकोप देखकर, क्योंकि अब रिकवरीज की बात की जाए तो जम्मू कश्मीर में रिकवरीज अच्छी हो रही हैं, लेकिन मौत का आंकड़ा जम्मू प्रोविंस में बढ़ता जा रहा है। कल भी 50 से अधिक मौतें हुई और जम्मू प्रोविंस में सिर्फ 19 मौतें हुई। जो आंकड़ा सरकार हमें बताती है वो जानकारी हम आप तक पहुंचाते हैं। जम्मू और कश्मीर प्रोविंस की बात की जाए तो कश्मीर प्रोविंस में कोरोना के एक्टिव केसेस ज़्यादा हैं, मौत का आंकड़ा कम है। जम्मू प्रोविंस में एक्टिव केसेस कम हैं, मौत का आंकड़ा ज़्यादा है। Jammu municipal government medical college Jammu की बात करें तो वहाँ पर हर दिन 10 से अधिक मौतें हो रही हैं। जम्मू प्रोविंस में लगातार और बीते कल की बात की जाए तो कल 50 से अधिक मौतें हुई। कमियां कहाँ हैं, प्रशासन अभी भी शायद जो है उन कमियों को छुपा रहा है। अब जो दर्शक इस वक्त हमारे साथ जुड़े होने, मैं एक बार फिर से जानकारी दे दूं कि पहले यूपीएससी एग्ज़ाम को जो है पोस्टपोन किया गया और अब जो है KAS के एग्ज़ाम जो होने थे 11 जुलाई को, उसे भी जो है रिशेड्यूल किया गया है, यानी कि उसे पोस्टपोन करके अब 24 अक्टूबर को ये एग्ज़ाम होंगे। दिन रविवार, यानी कि संडे को अब ये एग्ज़ाम होंगे, इसे पोस्टपोन किया गया है। ये फैसला जो है Jammu Kashmir public service commission द्वारा जो है ये लिया गया है, क्योंकि लगातार कोरोना का संक्रमण जो है, कोरोना के एक्टिव केसेस को बढ़ते देखकर इस एग्ज़ाम को भी जो है पोस्टपोन किया गया है। आपको क्या लगता है ये खबर देखकर? आप अपनी राय जरूर कमेंट बॉक्स में रखिएगा। तमाम जम्मू कश्मीर की बड़ी खबरें लेकर मैं आपके सामने फिर से हाजिर हूंगा। आप लोग देखते रहिए जम्मू परिवर्तन। जय हिंद।